हेलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका अमारे इस यूटूब चैनल में आज हम आपके लिए जी के जी एस की बायलोजी से रिलेटर ट्रिक ले करके आए हैं इसमें बिटामिन और उसके रासाइनिक नाम से रिलेटर ये ट्रिक है तो बिटामिन A का रासाइनिक नाम रेटिनोल है बिटामिन B का थोयमिन है बिटामिन C का रासाइनिक नाम एसकोरविक एसिड है बिटामिन D का जो रासाइनिक नाम है वो कैलसी फेरोल है बिटामिन जो E है उसका रासाइनिक नाम टोको फेरोल है बिटामिन K का रासाइनिक न टैप से याद हो जाएंगे इसके लिए आपको केबल एक बाग के याद करना होगा और इस बाग क्योंको याद करते ही है आपको सारे विटामिन्स के जो रासाइनिक नाम है वो सभी आपको याद हो जाएंगे इस तरीके से आपको याद नहीं करना पड़ेगा कि विटामिन 1 वो मैंने नीचे लिखती है, आप देख सकते हैं। इसकी ट्रिक है, रत एक टॉफी। रत एक टॉफी इसका प्रत्य एक तोफी стала किवल यह बाग क्या आपको याद करना है रत एक टॉफी। इससका प्रत्य एक अच्छर एक विटामिन की रासा एनका नाम की, पहला अच्छर को प्रदर्शित करता है यह बाग के विए एक अच्छा बन गया है तो आप देख सकते हैं जो रह है वो रेटिनॉल विटामिन A की नाम को प्रदर्शित करता है जो विटामिन B के राशान एक नाम है यह थोयमेन यह था को प्रदरसित करता है इस तरीके से यह A है यह रेटिनोल को प्रदरसित करता है और यह जो A है यह वाला यह विटामिन C के रासाइन एक नाम को प्रदरसित करता है इसको और वेक ऐसे ठीक है और जो अगला है कर यह विटामिन D का रासाइन एक नाम की पहल विटामिन E का रासा निगनाम tucoferol है यह उसके पहला अच्छर को प्रतर्षित कर रहा है और जो इंड का जो लास्ट का विटामिन है वो विटामिन K जिसका रासा निगनाम है है फिलिककनॉम् विटामिन के का रासा नगनाम कर सोच फैरोल हैथा मीन और क। असका है विटामिन एक का तर्य मिन च्रॉम T है तो इसी तरह से यह सारे बिटामिन के रासा नगनाम की यह डंगा डंग सती आपके लिए रथ एक टौफी इस तरीके से आप इससे के वल याद कर दिए रथ एक टौफी यह उसके सामने के विटामिन के राशानिक नाम लिख रहे हैं यह विटामिन A का है विटामिन B का C का D का E का और K का आपको के वल इससे याद करना है मैं एक वाल लिख देता हूं अच्छे से रत एक टौफी यह आपके लिए वेरी इजी ट्रिक बन जाती है आपके लिए आप इसे याद कर सकते हैं दोस्तों आपको वीडियो यह कैसी लगी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लिस लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आने वाली वीडियो को अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद है